नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। सॉरी, हाँ जी, तो कैसे हो बच्चे लोग और कैसी चल रही है ज़िंदगी? हाय टू एवरीवन। उम्मीद करता हूँ कि सारे लोग शानदार होंगे, जिंदाबाद होंगे और ज़बरदस्त होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज का सेशन है हमारा कि how to do more questions in less time. और इस टॉपिक पे सेशन लेने एक बच्चे ने बोला था, सॉरी आज मैं फिर से भूल गया सेशन क्रेडिट डालना, बट एक बच्चे ने बोला था एक वीडियो में कि सर ज़्यादा से ज़्यादा सवाल कैसे किए जा सकते हैं कम से कम वक्त में, ये हमें बताइए। तो हमने बोला ठीक है बताते हैं, और मुझे काफ़ी बढ़िया लगा ये टॉपिक, तो I thought कि वीडियो भी बनना चाहिए इस पर। हाँ भाई, तो जनता तैयार है इस सेशन के लिए? चैट बॉक्स में जल्दी से यो यो चाहिए और वीडियो पे लाइक चाहिए। कम ऑन, मुद्दे की बात क्या है कि आप कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सवाल कैसे कर सकते हैं। एग्जामिनेशन में तो यही इंपॉर्टेंट है, और आईआईटी JEE जैसे एग्जामिनेशन में तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो जितने ज़्यादा सवाल कर लेगा सही सही वो उतना बड़ा खिलाड़ी बनेगा। चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, तो देखो भाई, जो सवाल होते हैं ना, सवाल तीन तरीके के होते हैं, तीन प्रकार के सवाल होते हैं आमूमन तौर पे। पहला सवाल वैसा होता है जो काफ़ी कठिन होता है, बहुत वेरी डिफिकल्ट, और बहुत ही ज़्यादा समय का दुरुपयोग होता है इसमें, बहुत ही ज़्यादा समय खा, मतलब ये क्वेश्चन खा, खा लेता है, और ऑलमोस्ट नियरली इम्पॉसिबल होता है सॉल्व करना। नियरली इम्पॉसिबल मैं क्यों कह रहा हूँ कि भाई कुछ ऐसे सवाल हो जाते हैं, आते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, आ, क्या कहते हैं, हाँ एग्जाम्पल के तौर पे, अब मान लो कोई ऐसा सवाल है इंटीग्रेशन का, अब भाई इंटीग्रेशन में लगा दिया कि उसने कुछ ऐसा उल जलूल जो सिर्फ उसी को पता है कि अगर ऐसे सॉल्व करोगे तो बन जाएगा, नहीं तो नहीं बनेगा। अब भाई अगर उसको पता है तो तुमको कैसे पता हो सकता है, नहीं मुमकिन है। तो कुछ ऐसे सवाल होते हैं आईआईटी में, जैसे मैंने भी तुमको कई बार सवाल करवाया, एक आध दो सवाल ऐसा लेकर आता हूँ कभी कभार कि नहीं पता है भाई, नहीं मतलब नहीं सॉल्व हो सकता, आम आम इंसान को नहीं पता हो सकता था। तो उन सवालों को देखकर छोड़ना होता है, सत्य वचन है, जाहिर सी बात है, बनेगा ही नहीं तो लेके क्या करोगे, थोड़ी उसको चाटोगे। दूसरा दूसरा टाइप का सवाल ऐसा होता है जो टफ नहीं होता है लेकिन बहुत लेंदी होता है। मतलब it is just like कि ये ऐसा इंसान है जो आपका बुरा चाहता है, ठीक है, ये वो क्या कहते हैं ना, घर में वो जो फूट डालने वाली चाची होती है, ये वो वाली चाची है, ये आपका बुरा चाहती है। ये वो वाली चाची है जो काफ़ी प्यार प्यार से, मतलब आपका बुरा नहीं चाहती है लेकिन बोलती बहुत है। इसको भी झेलना बड़ा मुश्किल है क्योंकि बहुत बोलती है, मतलब ठीक है तुम्हारा बुरा नहीं चाहती है, अग्रीड, लेकिन इतना बोलेगी इतना बोलेगी भाई यार बस करो। जैसे मेरे को पता है, अब मैं नाम नहीं लूँगा उस रिश्ते का, लेकिन मेरे को पता है there is one family member जिसको मैं जानता हूँ, तो वो मेरे को जब भी यूट्यूब पे देखती है ना तो she feel very like wow, मेरा बेटा हर्ष बेटा तुम तो सुपरस्टार बन गए हो यूट्यूब पे। तो वो मेरा बुरा नहीं चाहती, वो मुझे पता है दिल से बहुत अच्छी है, लेकिन इतना देर इतना बोलती है ना, मैं मतलब एक आध दो बार मैंने फ़ोन उठा लिया उनका, भाई कम से कम 40-45 मिनट बात करती है, मतलब कान गर्म हो जाते हैं भाई। और कॉलेज के बाद ना, बिकॉज कॉलेज में ये सब आदत होता है क्योंकि आप लंबी लंबी देर बातें करते हो, कॉलेज के बाद ये सब आदत ही नहीं लगी कभी, मतलब आदत एकदम छूट गई, ऊपर से शादी के बाद तो बिल्कुल ही नहीं। और उनका जब फ़ोन आया तो लाइक 45 मिनट, और मैं मतलब इंतज़ार कर रहा हूँ कब रखेंगी फ़ोन, कब रखेंगी, एंड I am like अच्छा हाँ ठीक है, हाँ ठीक है बस, और, और, और सब बढ़िया। अब मैं जैसे ही बोलूँ और सब बढ़िया, ये सोच के कि मैं बोलूँ और सब बढ़िया करके फ़ोन रखेंगे, शी लाइक अगेन नया टॉपिक भाई। तो ये वैसा वाला सवाल होता है, not tough but very lengthy ones. अगर आप एक बार इसमें घुसे तो गए। फाइनली इजी एंड जुगाड़ कैन बी अप्लाइड। ये वो वाला फील्ड होता है जहां पे आप अपना पूरा का पूरा करतब करिश्मा दिखा सकते हो। मतलब ये जिंदगी में वैसे लोग हैं जो आपकी बात मान लेते हैं, सुन लेते हैं, समझ जाते हैं, और इनके साथ रहने में आपको बड़ा अच्छा अच्छा सा लगता है। तो like they are the ones who you need. तो ये वैसे जिंदगी के आपके वैसे लोग हैं जिनकी आपको ज़रूरत है, आप चाहते हो कि हाँ यार ऐसे ऐसे लोग हमारे पास आए। तो अब देखो तीन टाइप के जो सवाल हैं, ये इसमें बड़ी सिंपल सी बात है। ये वैसा सवाल है जो कि सीधा कट होना चाहिए, मतलब ये तो बनेगा भी नहीं, और आप अगर टाइम लगाते हो तो आपका दिमाग भी खराब होगा और बनेगा उल्टा नहीं। ये दूसरे वाले हैं जो थोड़े डाउटफुल हैं। डाउटफुल है मतलब यार बहुत कठिन नहीं है लेकिन लेंदी है, और इतने लेंदी हैं कि भाई अगर आपके पास बहुत इफरात टाइम है तब आप इनके पास जाइए और इन सवालों को छूने की कोशिश कीजिए। और तीसरा वो सवाल है जो एक्चुअली में आपको डिमार्केट करता है। अब आपको एक और अच्छी चीज बताता हूं। तुम्हें पता है एग्जामिनेशन पेपर में, खासकर जेई या कोई भी ऐसा एग्जामिनेशन में, परसेंटेज क्या होता है इन सवालों का? तो ये तो श्योर टिक मार्क सवाल है, ये डाउटफुल सवाल है, और ये श्योर नो सवाल है, ठीक है। अब इस सवाल का ऑलमोस्ट 40% रहता है एक क्वेश्चन पेपर में, ये सवाल ऑलमोस्ट 40% रहता है। ये वाला सवाल अराउंड 30% के आसपास रहता है, और ये वाला सवाल भी 30% रहता है, ठीक है। अब आपको पता होगा कि भाई जे डबल ई में जो सिलेक्शन होते हैं वो करीबन 50-55% पे टॉपर आ जाता है, मतलब जेई रैंक 1 50-55% पे आ जाता है। तो अगर आप 40% लेते हो तो 40% में डिसेंट एनफ, डिसेंट एनफ आपको कॉलेज मिल जाएगा भाई, आईआईटी तो हो ही जाएगा, पक्की बात है, अगर आप 40% सही सही करते हो। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि सर 40% ये अच्छे वाले सवाल हैं जहां जुगाड़ लगते हैं, तो अगर ये 40% सवाल हैं तो फिर बच्चा बहुत आसानी से निकाल लेगा जेई, क्यों नहीं निकालता है?
अब आता है मेन ट्विस्ट कि भाई 40% सवाल बहुत आसान वाले आते हैं, जुगाड़ वाले भी आते हैं, लेकिन बच्चा क्यों नहीं 40%, और जबकि 40% पे आईआईटी भी मिल जाता है। अगर आप कोई भी पेपर में 40% नंबर लेकर आते हो बहुत आराम से हंसते हंसते आईआईटी में जाओगे, लेकिन फिर भी मुश्किल है। कैसे, चलो समझते हैं। अब देखो, सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, क्यों नहीं होता है। देखो, तुम्हारे पास ना 30 सवाल दिए रहते हैं पेपर में, जैसे मैथमेटिक्स में 30, फिजिक्स में 30, केमिस्ट्री में 30। अब अगर मैं परसेंटेज के हिसाब से बांटूं तो 12 सवाल होंगे जुगाड़ वाले, 9 सवाल होंगे आपके क्या कहते हैं not so tough but lengthy वाले, और 9 सवाल होंगे नॉट टू टच वाले। अब ये टोटल 30 सवाल आपको दिए गए हैं, और पहले 5 सवाल से फॉर एग्जांपल ऐसे हैं जो हिलेंगे भी नहीं। अब ये पहला 5 सवाल आपका मोरल तोड़ने के लिए दिए गए हैं, ठीक है। तो ये वो पेपर होता है जब पेपर को देखते ही बच्चा बाहर निकलता है और बोलता है भाई साहब आज का पेपर तो किलर था, किलर, एकदम कुछ नहीं समझ में आया। क्यों? क्योंकि ये पहला 5 सवाल आपके मोरल को इतना तोड़ दिया है कि आप उसके बाद के 25 सवाल में आपकी हिम्मत बची नहीं है। ये पहली स्ट्रैटेजी होती है। दूसरी स्ट्रैटेजी कि भाई शुरुआत किया गया, यहां के सवाल पहले 5 सवाल दे दिए गए, और आपने इस 5 सवाल में भाई, क्योंकि ये वो वाली मौसी है, चाची है, जो भी है, जो खूब बात करती है, अगर आप गलती से भी इनमें फंसे तो वो इतना देर बात करेगी, इतना देर बात करेगी आपसे कि अपना, आपका मामला निपट गया, आपका सारा काम खता खराब हो जाएगा। उधर अगर आपने रोटी चढ़ाई होगी रोटी जल जाएगा, दाल जल जाएगा, and and so on, every shit kind of thing. अब अगर आप ये पहला 5 सवाल दिया हुआ है तो जाहिर सी बात है सवाल आपको अपने तरफ बोलेगा, आजा बेटा आजा, दोनों हाथों से आजा आजा, तू ही मेरा लल्ला है, आजा, और आप इनकी बाहों में जाके स्वाहा। अगर आपने ये 5 सवाल कर लिए, 5 सवाल तो बन जाएंगे लेकिन आपका टाइम मैनेजमेंट खराब हो जाएगा, तो फिर से आप बर्बाद हो गए। अब इसके बाद आप यहां आते हो तो 12 के 12 सवाल एक साथ दिए नहीं जाएंगे, बिकॉज आईआईटी चतुर है, उसको पता है कि भैया ये 12 वाले तो हमारे अनमोल नगीने हैं, इनको छुपा के रखना है, ऐसी ऐसी जगह रखना है कि लोगों को इसको खोजने में मुश्किल आए। और यहीं पे आईआईटी खेलता है, क्योंकि आईआईटी को पता है बस यही 12 सवाल अगर बच्चा बना लेगा तो वो, वो सेलेक्ट हो जाएगा। लेकिन इस 12 सवाल को वो ऐसे प्लेस करता है बिटवीन दीज 30 क्वेश्चंस कि आप यहां तक पहुंचते पहुंचते बहुत वक्त जाया कर चुके होते हो। समझ पा रहे हो? और यही इसी को कहते हैं ब्रेन गेम, माइंड गेम जिसको कहते हैं ना, तो this is the mind game. और इसीलिए मैं इतने सारे सेशंस लेता हूं या और भी बाकी लोग लेते हैं सेशंस, क्यों? क्योंकि any examination is not only about studying, वो, वो स्टडिंग तो एक पार्ट है, इट्स मोर अबाउट स्ट्रैटेजी कि आप किस स्ट्रैटेजी से आगे बढ़ते हो तभी आप इस एग्जाम को निकाल पाओगे।
अब तो अब, अब अगर आपको ये पूरी बात समझ में आई तो अब आपको एक बात और समझ में आई होगी। इसका मतलब सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें हैं। पहली चीज क्या, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपको इस 30 की ढेर में 12 काम के लोग निकालने हैं। मतलब इट इज जस्ट लाइक कि आपको 30 बंदे आपके पास आए हैं जॉब के लिए और इस 30 बंदों में से, या फिर मान लो 30 लोग खड़े हैं और आपको बताना है इसमें से कौन 12 लोग ईमानदार हैं और कौन 18 लोग चोर हैं। और ये चोर पुलिस वाला खेल अपने आप में काफी कठिन है। तो आपको पहली चीज यही सीखनी पड़ेगी कि आप जब क्वेश्चंस पढ़ो तो आपको क्वेश्चन पढ़ने के मुश्किल से 15-20 सेकंड के अंदर अंदर या 30 सेकंड या 1 मिनट के अंदर अंदर ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि ये कौन से टाइप वाला सवाल है। ये टाइप ए वाला है जहां पे जो नहीं बनना चाहिए, टाइप बी वाला है जो बहुत टाइम खाता है, या टाइप सी वाला है जो आपको चाहिए। ये आपको फाइंड आउट करना सीखना पड़ेगा। ये सीखने के हैं दो तरीके। पहला तरीका कि भाई तुम कई साल पढ़ाई करो मेरी तरह, फिर तजुर्बा हो जाए तुम्हें, तजुर्बा हो जाने के बाद ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा, जैसे मुझे आ जाता है। तो ये एक तरीका है। लेकिन इस तरीके में आप तब सीखोगे जब आईआईटी नहीं निकाल कर यहां किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे रहोगे और बोलोगे बेटा आईआईटी निकालना बहुत आसान है बेटा, देखो मेरे टाइम पे तो इट्स ऐसा था वैसा था। तो जैसे फ्रैंकली मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ कि ठीक है मेरा आईआईटी नहीं निकला, शायद हो सकता है मेरे अंदर इन सब चीज़ों की काबिलियत नहीं थी, एंड एंड दैट्स अ फैक्ट। अब दूसरा, दूसरा ये है कि आपको एक ऐसा टीचर मिले जो आपको ये बात समझा रहा है कि देखो बेटा आईआईटी में ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, this is the mind game which is being planned behind the curtains. तो अगर आप ये चीज़ समझ जाते हो तो आपको इसी को बस टैकल करना है। <clears throat> अब इसका एक सिंपल सा तरीका जो मैं आपको बताता हूं, decent number of questions practice करो, 10, 20, 50, 100 जितने करते हो, उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते वक्त हर एक सेकंड अपने दिमाग में यही घड़ी चलाना कि आपको 3 साइन यूज करना सीखना है। कौन से 3 साइन? एक साइन यूज करना सीखना है कि किन सवालों पे कट लगना चाहिए, दूसरा साइन किन सवालों पे ऐसा गोला लगना चाहिए, और तीसरा साइन कि किन सवालों पे ऐसा टिक लगना चाहिए। आप जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करो आज से, अगर आज तुम ये वीडियो देख रहे हो तो आज से लेके अब से जब तक लाइफ में जब तक तुम एग्जामिनेशन लिखोगे, चाहे जेई लिखो, चाहे एनडीए लिखो, चाहे जो भी लिखो, आगे चल के सरकारी एग्जाम लिखो, बैंक पीओ लिखो, जो भी, हर एग्जाम में ये स्ट्रैटेजी लगाना, कट कुट गोला टिक। आपको हमेशा ये याद रहना चाहिए कि आपको क्वेश्चंस को 3 फेज में बाइफर्केट करना है। ऐसे क्वेश्चन जो छोड़ने हैं, ऐसे क्वेश्चन जो एकदम एंड में तैयार करना है, एंड में बोले तो क्योंकि ये बहुत टाइम लेते हैं, और ऐसे क्वेश्चन जो सबसे पहले अभी तुरंत सॉल्व होने चाहिए।
समझ पाए? तो अगर आप ये वाली स्ट्रैटेजी सीख गए तो आपको ज़रूरत नहीं है मेरे जितना एक्सपीरियंस लेने की, बिकॉज ठीक है आज तो मेरे पास इतना एक्सपीरियंस है क्योंकि मैंने इतने सवाल सॉल्व किए। तुम अभी इस उम्र में इतने सवाल नहीं सॉल्व कर सकते जितना मैंने किया है। तो तुम इस उम्र में ये तरीका सीख सकते हो कि ठीक है सवाल भले तुमसे ना सॉल्व हो, लेकिन सवाल देख के तुम मोटा मोटी उसका नब्स पकड़ लो कि यार ये सवाल इसमें से किस कैटेगरी में आ रहा है। हाँ, इसके लिए भी थोड़ा डिसेंट ठीक ठाक एवरेज प्रैक्टिस चाहिए होगा। ऐसा नहीं होगा कि सर हमने पंद्रह सवाल कर लिए सर लेकिन हमको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है। देखो पंद्रह सवाल में नहीं होगा, समझ रहे हो? ये पहली चीज। अब दूसरा, अब दूसरी बात आती है जुगाड़ कैसे डेवलप करें, बिकॉज जाहिर सी बात है जब आप ये अठारह बारह सवाल में आओगे तो ये बारह सवाल सही सही हो जाए इसके लिए भी जुगाड़ आना चाहिए। जुगाड़ बोलो या फिर, अ, टिप्स ट्रिक्स बोलो या फिर फास्ट कैलकुलेशन बोलो, जो बोल लो, लेकिन आना चाहिए आपको। अब वो जुगाड़ सीखने के लिए देखो सिंपल सी चीज़ें हैं, यहाँ पे जुगाड़ आता है तो जल्दी बनेगा, जुगाड़ नहीं आता तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, बट उन चीज़ों को सीखने के लिए प्रैक्टिस ही एक उपाय है, बिकॉज उसके अलावा कोई उपाय नहीं है। मैं तीनों में आपको एक एक टाइप का एग्जाम्पल दिखा देता हूँ कि मैं किस टाइप के सवाल को मीन कर रहा हूँ कि वो कौन से बहुत टफ है, कौन से एवरेज है। अब जैसे वेरी डिफिकल्ट ये तो मैं बता दिया। अब जैसे मान लो ये एक सवाल है, मैंने बस एक एग्जाम्पल के लिए लिया है, पढ़ो क्या लिखा हुआ है। बोलता है k belongs to R, let the solution of the equation cos of sine inverse into x, uh, sorry, cos of sine inverse of x cot of tan inverse of cos of sine inverse is equals to k। वाह माशाअल्लाह, फीलिंग्स ही आ गई इसको देख के। तुमको आई? मेरे को तो फीलिंग्स ही आ गई। आ, और यहाँ पे x दिया हुआ है जीरो से वन बाई रूट टू में, alpha beta be their trigonometric functions, take only principal values. If the solution of the equation x square minus bx minus 5 are 1 by alpha square plus 1 by beta square and alpha by beta, then by b by k square is equal to, आहा हा हा, स्वाद सा आ गया है। ऐसा नहीं लग रहा है इतना छोटा सवाल, बस बस इतना ही पूछा आईआईटी। इतने आसान सवाल तो हमारे लेवल के ही नहीं है, मतलब इतने आसान सवाल तो हम करते ही नहीं है, तो हमारे लेवल के खिलाफ है। इतने छोटे मोटे सवाल हमें करने ही नहीं है, छोड़ो, लेट्स मूव ऑन। मतलब ये तो ऐसा सा सवाल है ना कि समझने में बंदे को आधे घंटे लग जाए, हैं, बस बस महाराज बस हुड़ते आ हा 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 सोल्यूशन, आ हा हा हा, देखी जाओ देखी जाओ, थोड़ा और देखो थोड़ा और देखो थोड़ा और देखो देखो देखो, आ हा हा, और देखी जाओ देखी जाओ, आ हा हा, स्वाद सा आ गया। एग्जैक्टली, बस पहली नजर में ही नजर से नजर मिली और हम समझ गए वो हमारे काबिल नहीं। तो ये हमारी नजर नजर से मिली और हम समझ गए कि वो हमारे काबिल नहीं, तो ये हमारे काबिल बिल्कुल नहीं।
समझ गए? तो पहला टाइप का, अब आपको मैंने सवाल दिखा दिए हैं किस टाइप के होते हैं। अब ध्यान रखना, जैसे आपने कुछ ऐसे भी सवाल देखे होंगे जो बहुत बड़े होते हैं लेकिन उसका बड़ा ट्रिकी सा तुरंत सा आंसर आ जाता है। अब देखो यहीं पे टाइम लगेगा आपको, क्योंकि जैसे ऐसा ये तो मैंने क्या है ना कि मैं खोज के निकाला था, तो खोज के निकाला तो मैंने बैकग्राउंड वर्क किया था, तो आपको देख के भी लग रहा है बहुत बड़ा है और मैंने कंफर्म भी कर दिया। लेकिन कई ऐसे सवाल होते हैं जो देख के बहुत बड़े होते हैं बट तुरंत चुटकियों में बन जाते हैं। यहीं पे आपको दिमाग लगाना है, बिकॉज यही एक टफ पार्ट है, यही चीज आपको सीखनी होगी, ये सबको ही नहीं सीख पाता, और या फिर ये कह लो ये सबको को पता नहीं होता है कि उसको ये सीखना है। तो आपको पढ़ के समझ में आना चाहिए कि नहीं भाई ये मामला नहीं बैठ रहा है, बिकॉज यहाँ पे कुछ ऐसा होता ना वैल्यू वैल्यू तो मैं कुछ कर लेता। अब one by alpha square plus one by beta square एक रूट है, ये दूसरा रूट है, सॉल्व वॉल्व फलाना ढिमकाना, मतलब बहुत दिमाग खराब है, नहीं होगा। समझ पा रहे हो? चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां तक बात हो गई। अब दूसरा, not tough but lengthy questions. अब अब इसके एक सिंपल सा एग्जांपल, जैसे मान लो ये ये सवाल है, इसमें लिखा हुआ है ए बी सी दिए हुए हैं कोऑर्डिनेट्स, बड़ा सिंपल है, थ्री पॉइंट्स हैं, एक लाइन है y equals to m x, मतलब सेंटर से पास कर रहा है, intersect A C and B C at point P and Q, ठीक है, respectively A one A two be the areas of triangle A B C and P Q C respectively. A one और ए टू का रेशियो दिया हुआ है, तो बोलता है find the value of m। मतलब देखो मेरे को क्या दिख रहा है इसमें, बड़ा सिंपल सा ये दिख रहा है कि भाई तीन पॉइंट्स कोई भी दिए हुए minus one comma one, three comma four और टू कॉमा जीरो, ये टू कॉमा जीरो और ये थ्री कॉमा फोर, ऐसा सा कोई ट्रायंगल बना हुआ है। इस ट्रायंगल में कोई एक लाइन है y equals to m x इस टाइप का, और ये लाइन इसको दो पॉइंट पे कट कर रहा है। किसको कट कर रहा है? ए सी एंड बी सी, ये है ए, ये है बी और ये है सी, ए सी और बी सी, अच्छा इसको कट कर रहा है। तो देखो मेरे को क्या दिख रहा है, ये ये सिंपल है। कैसे सिंपल है? इसको मान लो ऐसा कट कर रहा है। अब बोला कि इसका और पूरे का एरिया का रेशियो वन इस टू थ्री है, देखो दिया हुआ A one equals to three A two. अब लेकिन मुद्दा क्या है, मेरे को एम चाहिए, मेरे को अगर एम चाहिए तो मेरे को ये दोनों पॉइंट्स निकालने होंगे, ये पॉइंट या ए, कोई भी एक पॉइंट निकालना होगा। अब वो पॉइंट निकालने के लिए मेरे को यहां पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री लगानी पड़ेगी, बिकॉज समझो आपके पास ये तीनों पॉइंट्स दिए हुए हैं, ये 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 और ये है y equals to m x. तो अगर इसको अल्फा माना तो ये y वाला कोऑर्डिनेट हो जाएगा m अल्फा, और अगर इसको बीटा माना तो ये वाला कोऑर्डिनेट हो जाएगा बीटा टाइम्स m। अब ये दोनों पॉइंट की मदद से आपको इसका इक्वेशन निकालना और वैल्यू निकालनी है। बनेगा, पक्के से बनेगा, लेकिन टाइम लगेगा, ठीक है। अगेन यहां पे यह बात आपको समझनी पड़ेगी और यहां पे थोड़ा टाइम लगेगा। जब जैसे मैं होता, मतलब मैं होता या तुम होते, कोई भी हो गए, तो ये जरूर सोचने की कोशिश करोगे कि यार यहाँ कुछ जुगाड़ लग रहा है क्या, कुछ तो लग जाए जिससे समझ में आ जाए कि हाँ यार तुरंत बन रहा है। अब जैसे मैंने तुरंत तुरंत क्या किया, जब मैं इस सवाल को देख रहा था तो मैंने देखा कि यार A one by A two, A one by A two जो है वो मेरे को दिख रहा है थ्री इज टू वन, ठीक है। तो मैंने देखा कि अच्छा पूरे ट्रायंगल का एरिया थ्री है, इसका अगर एक्स माने तो पूरे का थ्री एक्स है। तो मैंने सोचा अच्छा ये लाइन इसके पैरेलल होगी, पैरेलल होती तो तुरंत एरिया का रेशियो आ जाता है। मैंने वो दिमाग लगाया जुगाड़ से, और जैसे ही मैंने इसको इसके पैरेलल किया, ए बी के स्लोप के पैरेलल किया, तो एम की वैल्यू आई, लेकिन वो एम की वैल्यू ऑप्शन में ही नहीं थी। तो जब मैंने ये काम किया और ऑप्शन में नहीं था तो मेरे को समझ में आया कि अच्छा इसका मतलब ये सिंपल नहीं है। सिंपल तो ये होता कि हाँ भाई ये इसके पैरेलल आ जाए, बट वो उतना सिंपल नहीं लगा और इसमें टाइम लगेगा। तो एक बार जब टाइम लगा तब मेरे को समझ में आ गया कि अच्छा ठीक है, इसका मतलब ये अगर इतना सिंपल नहीं हो रहा है तो इसमें टाइम लगेगा। और ये चीज़ आपने धीरे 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 प्रैक्टिस से डेवलप करनी है। और मैं कहना क्या चाहता हूँ, देखो ऐसा नहीं है कि डेवलप नहीं होगा। अगर आज से सोच लोगे ना कि हाँ ये करना है, तो अभी भी दो तीन चार महीने जितने भी वक्त बचा है, इतने टाइम में तुम ये सोचते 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 एटलीस्ट ये वाला स्किल डेवलप कर लोगे कि हाँ कौन सा छोड़ना है कौन सा लगाना है। क्लियर है? अब आ, ये भी आसान लग रहा है मुझे, अच्छी बात है रिया, बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा हाँ, एक, एक और बात, ये प्रॉब्लम भी बड़ी इंपॉर्टेंट सी है। देखो जिन बच्चों का प्रिपरेशन अच्छा चल रहा होता है उनको मैक्सिमम सवाल आसान लगता है, बहुत अच्छी बात है, लगनी चाहिए। बट इसका बस ड्रॉ साइड मतलब ड्रॉबैक या फायर साइड क्या है, जब आपको आसान लगता है ना तो आपको लगता है ये तो हो जाएगा, क्यों बोल रहे हैं सर नहीं करना है, ये तो कर लेंगे हम, हम, हम तो करेंगे सर, आप करने में घुसते हो। अब मुद्दा ये है कि हो जाएगा और आप कर भी लोगे, बट टाइम कितना लगाओगे। मान लो इस सवाल में आपने पांच मिनट दिए, से फॉर एग्जाम्पल पांच मिनट दिए, अब क्या कहोगे, मतलब तुम्हारी नज़र से शायद पाँच मिनट में तुमने चार नंबर ले लिए, मेरी नज़र से शायद तुमने लॉस उठाया है, पाँच मिनट में चार नंबर मिल रहे हैं तो मतलब गलत बात है, नहीं होना चाहिए था। तो इसीलिए इस बात का भी खास ध्यान रखिएगा, आपको अगर लग भी रहा है कि हो रहा है तो टाइमर ज़रूर देखिएगा हर सवाल पे। ये अच्छा हुआ रिया ने ये पॉइंट उठा दिया तो मैं बता दिया, आपको लग रहा है हो जाएगा, बिल्कुल अच्छी बात है, बट टाइमर ज़रूर कीजिएगा अगर आपका टाइम सही हो रहा है इस सवाल को बनाने में। भैया एक तो ये हो सकता है कि आपका एक्सपीरियंस के साथ साथ इतना टाइम, इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि आपका हो जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, वेल डन। और अगर नहीं हो रहा है तो फिर आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इसमें करना क्या होगा पता है, ये जो डायग्राम बना आपको एबीसी का एरिया निकालना होगा, एबीसी का एरिया कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से निकालोगे, फिर उस एरिया का वन थर्ड करना होगा इसके लिए, और फिर यहाँ पे जब वन थर्ड एरिया करोगे फिर वापस से इसमें पॉइंट्स का फॉर्मूला लगाओगे। जैसे, जैसे देखो इसने एरिया निकाला तेरह बटा दो, फिर इसका वन थर्ड करोगे, फिर वापस से फॉर्मूला लगाओगे, और फॉर्मूला लगाने के बाद अल्फा और बीटा दो अननोन निकालोगे। ये लंबा जाएगा, देखो ये काफी लंबा जाएगा, समझ रहे हो? तो इसलिए इस बात का ध्यान रखना। मूविंग फॉरवर्ड, अब फाइनली आते हैं जुगाड़ टाइप के क्वेश्चंस। तो याद करो मैंने जुगाड़ टाइप के एक आध दो क्वेश्चंस कराए थे तुम लोगों को जब स्ट्रेट लाइंस वगैरह पढ़ा रहा था सर्कल, अभी क्रैश कोर्स में, उसमें दो चार जुगाड़ वाले क्वेश्चन भेटाए थे। अब जैसे सिंपल सी बात है, ये वाला सवाल याद करो, ये सवाल मैंने कराया था अभी तो कुछ दिन पहले क्रैश कोर्स, कितने लोगों को याद है? सवाल में दिया हुआ है equation of one straight line which passes through the point one comma three and makes an angle tan inverse root two with a straight line this is. एक ऐसे लाइन का इक्वेशन बताइए जो वन कॉमा थ्री से पास कर रहा है और वो tan इनवर्स रूट टू का एंगल बना रहा है इस लाइन के साथ।
अब इस सवाल में सिंपल सा अगर देखा जाए, लंबा टाइम लगाओगे तो भाई एक स्लोप को इक्वल करना है और दूसरा उस लाइन को वन कॉमा थ्री से पास कराना है, टाइम लंबा लगेगा। बट हमने क्या देखा था, अगेन जुगाड़ लगाया था कि अरे वन कॉमा थ्री से अगर पास करना चाहिए तो सारे ऑप्शंस में जो भी वन कॉमा थ्री से पास कर रहा है वही आंसर बनेगा। अब अगर दो तीन ऑप्शंस हो जाते तो हमको लगाना पड़ता, बट मैंने ऑप्शंस में डाल के देखा, मैंने को एक ही ऑप्शन मिल रहा है जो वन कॉमा थ्री से पास कर रहा है, लग गया जुगाड़। तो यही सीखने में थोड़ा सा वक्त लगना है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? जल्दी से चैट बॉक्स में बताओ क्या ये बात सबको समझ में आई, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, जुगाड़ कहाँ लगाओगे और कहाँ पे दिमाग लगाओगे और कहाँ पे थोड़ा सा। अब इस बात का भी ध्यान रखना है, देखो आपको अगेन ये वाला सवाल भी करवाया था, सिंपल सा, इसमें कह रहा है area of the triangle this be four square unit. अब अगर इसका एरिया फोर स्क्वायर यूनिट है तो अल्फा निकाल लोगे तुरंत। उसके बाद बोलता है बीटा की वैल्यू बताइए। अब देखो सिंपल सी बात है, alpha minus alpha minus alpha alpha और ये पॉइंट तीनों कोलिनियर हैं, तीनों कोलिनियर हैं। तो अगर ये तीनों कोलिनियर हैं तो जाहिर सी बात है ये दोनों में माइनस का साइन, ये दोनों में माइनस का साइन, मतलब हर हाल में, हर हाल में y equals to minus x का लाइन है और कोलिनियर है मतलब ये भी वही रहेगा। तो अगर इसका एक पॉइंट अल्फा स्क्वायर है तो दूसरा पॉइंट क्या होगा, माइनस अल्फा स्क्वायर। पक्की बात है ना, y equals to minus x ऐसा ही होता है, y और x सेम होता है। मिल गया जुगाड़, जैसे ही मिल गया जुगाड़, अल्फा की वैल्यू निकालो, माइनस अल्फा स्क्वायर आंसर होगा। कितना सिंपल था, था। और माइनस अल्फा स्क्वायर होगा तो देखो, और, और अगेन इसमें अभी ध्यान से देखा जाए तो माइनस अल्फा स्क्वायर होगा, अल्फा की वैल्यू जो भी आएगी यहां से इंटीजर आएगी, ठीक है। तो स्क्वायर ऑफ इंटीजर एट किसी का स्क्वायर नहीं है, पांच सौ बारह किसी का स्क्वायर नहीं है, दोनों कट गए, ये दोनों परफेक्ट स्क्वायर है और इसमें माइनस चाहिए, आंसर सी आ गया। यहाँ पे मैंने ब-, ब-, बनाया भी नहीं, सॉल्व भी नहीं किया। देखो सवाल क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल, इससे अल्फा की वैल्यू निकालोगे, फिर बोल रहा है if the points this this and this are collinear, अगर ये तीनों पॉइंट कोलिनियर है एक ही लाइन पे लाई करेंगे, ये अल्फा है, ये माइनस अल्फा है, ये माइनस अल्फा है, ये अल्फा है, मतलब ये एक ऐसे लाइन पे लाई कर रहा है जो, जो कि y equals to minus x है, बिकॉज देखो इन दोनों के साइन में नेगेटिव का अंतर है। मतलब सिंपल सी बात है कि अगर ये अल्फा स्क्वायर होगा तो ये माइनस अल्फा स्क्वायर होना चाहिए, y equals to minus x पे तो तभी लाई करेगा। मतलब आ गया अल्फा की वैल्यू एट आएगी, माइनस सिक्सटी फोर आएगा। हलवा था। तो ये वाली चीज अगर समझ गए बस तुम सेट हो, ठीक है। तो आई गेस सारे लोग समझ चुके होंगे। अब आपको एग्जाम में स्ट्रैटेजी बड़ी सिंपल सी अपनानी है, वो या वो ये कि आपने सबसे पहले ये जुगाड़ क्वेश्चंस करने हैं, उसके बाद पूरे पेपर का जुगाड़ करना है। पूरे पेपर का जुगाड़ क्वेश्चन मतलब फिजिक्स का भी, केमिस्ट्री का भी, मैथ्स का भी, ठीक है। फिर जुगाड़ हो जाने के बाद आपको वैसे क्वेश्चंस करने हैं जिसपे आपने अंडा लगाया है। अंडा मतलब आप जब पेपर पूरा देख रहे होगे तो हर एक क्वेश्चन पढ़ोगे तभी तो समझ में आएगा वो जुगाड़ है कि टफ है कि क्या है। तो जब आप पूरा पेपर करेंगे तो उसमें आप तीन साइन लगाओगे हर सवाल पे। ऐसा सवाल, ऐसा साइन जो वैसे वाले सवाल होंगे जो आप उसी वक्त तुरंत कर लोगे, वहां पे जुगाड़ सवाल है वो। ऐसा साइन जिसमें आपको पता है कि आपको आंसर आता है या आप कर लोगे लेकिन टाइम ज्यादा लगेगा, तो आप छोड़ दिए हो कि बाद में लौटेंगे तब देखेंगे।
सेकेंड राउंड में। और ऐसे सवाल जो आपको पता है सेकेंड राउंड में भी जब लौटोगे तो इसको नहीं देखना है, ये तब देखना है जब थर्ड राउंड का टाइम बचेगा, जो कि कभी बचता नहीं है, तो ये तभी देखना है। तो अब जब आप पहला लेवल कर चुके होगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, तो कॉन्फिडेंस भी हाई होगा। अब आप जब सेकेंड लेवल में जाओगे तो ऐसे ऐसे वाले गोले क्वेश्चंस खोज खोज के आपको बनाने हैं, and this should be the strategy. ठीक है, moving forward, this mastery comes through experience. Experience बहुत जरूरी है। More questions means more understanding, और ये आपको तीन साइन लगाना है। तो यही तीन चीज आप ध्यान रख लो भाई, प्रैक्टिस करो खूब सारे क्वेश्चंस का, एक्सपीरियंस आएगा। ये तीन साइन लगाना सीख जाओ, जुगाड़ धीरे धीरे प्रैक्टिस से आ जाएगा, हेंस बल्ले बल्ले तुम कर लोगे। तो देवियों और सज्जनों, उम्मीद करते हैं कि आज के सेशन में आप लोगों के लिए वैल्यू एडिशन हुआ होगा और मैंने वैल्यू एडिशन किया होगा। तो अगर ऐसा है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा ये सेशन कैसा लगा, बिकॉज ये सेशन मैंने थोड़ा अलग सोच के बनाया था और मैंने कोशिश की थी कि आपके लिए कुछ नया कर सकूं, कुछ नया सिखा सकूं। तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कर देना, ठीक है। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, ठीक। चलो, see you all in the next session. तब तक के लिए bye bye, take care and good night, bye bye. और हाँ, वीडियो लाइक कर दो भाई, ज़रूरी है, इतना बढ़िया कंटेंट मिला है तो वीडियो लाइक कर दो, ठीक है। चलो बाय।